नमस्कार, ATN LIVE में आपका स्वागत है और मैं कैलाश कश्यप एक नई खबर के साथ फिर से आपके सामने मौजूद हूँ। और आज हम जिस खबर पे चर्चा करने वाले हैं वो खबर ये है कि लगातार चाहे वो उत्तर प्रदेश हो, बंगाल हो और अब बिहार, कांग्रेस के लिए एक अग्नि परीक्षा का समय आता दिखाई दे रहा है। बंगाल के चुनाव में ममता बनर्जी ने कांग्रेस के साथ कोई समझौता नहीं किया और यही हाल रहा उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव ने बिल्कुल छोटे-छोटे दलों से तो आ, समर्थन लिया इस चुनाव में, लेकिन कांग्रेस के साथ वो अलग हो गए। और अब हमें लगता है कि शायद यही सब कुछ देखते हुए बिहार में तेजस्वी यादव ने जो अभी एमएलसी का जो चुनाव होने वाला है उसको लेकर के उन्होंने साफ एक साफ तौर पे एक आ, बड़ा फैसला लिया और कांग्रेस को बिल्कुल इस चुनाव से अलग कर दिया कि नहीं, आपको एक सीट भी नहीं दी जाएगी। अब सवाल उठता है कि क्या कांग्रेस को अलग करके ये सत्ता हासिल किया जा सकता है आज के समय में, या फिर क्या कांग्रेस अब इतनी आ, कमजोर पार्टी हो गई कि उसे जो क्षेत्रीय क्षत्रप हैं वो अपने अपने आगे उसको कुछ समझते नहीं हैं। हम इस इस पे जवाब लेने के लिए सिवान के जाने माने अधिवक्ता कमलेश सिंह के साथ बैठे हुए हैं, जो राजनीतिक विश्लेषक हैं और कांग्रेस से वो काफ़ी लगाव भी रखते हैं, पार्टी के शायद कोई पदाधिकारी भी हैं। तो कमलेश जी, आज जिस तरह से बिहार में भी, उत्तर प्रदेश आपने देखा कि किस तरह से अखिलेश ने कांग्रेस को नकार दिया, और यहाँ भी अब तेजस्वी यादव के दिमाग में क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है भगवान जाने, लेकिन उन्होंने एमएलसी का जो चुनाव होने वाला है 24 सीट था, एक भी सीट कांग्रेस को नहीं दिया।
नहीं, हम एक इससे थोड़ा डिफर करें।
इसका क्या मानना है?
एक सीट तो हम मांगिए नहीं रहे थे, हमको उनको छः से सात सीट लालू यादव जी बोले थे कि हम छः से सात सीट आपको देंगे, और तेजस्वी यादव जी उन बातों से अलग हो गए। अब वजह वो जानते होंगे, इससे कांग्रेस का भला होगा। यदि हम बड़े लीडर होते हैं तो हम इसको पॉजिटिव सेंस में देखते हैं। हम 24 सीट पर लड़ेंगे तो कहीं कम वोट लाएँगे, कहीं ज़्यादा वोट लाएँगे, कहीं जीत भी सकते हैं। तो हमारा हर जगह कम से कम संगठन तो खड़ा होगा।
तो क्या क्या कमलेश जी कांग्रेस उस परिस्थिति में है कि चौबीसों जगह वो अपने कैंडिडेट को खड़ा कर सके?
सभी जगह यहाँ पैनल चल रहा है, हमारे पास कैंडिडेट लोग आ रहा है कि आप हमारे नाम हमारे नाम को बोलिए ऊपर सीवान जैसे जगह पर, और हम आपको लिस्ट दिखा देंगे कि उधर समस्तीपुर भागलपुर में एक एक सीट पर छः छः आवेदन है।
अच्छा।
हाँ। उस उस कांग्रेस को उसकी कमी नहीं है।
तो अब जिस तरह से अखिलेश यादव ने उत्तर प्रदेश में कांग्रेस को बिल्कुल अलग करके चुनाव लड़ा और वहाँ एक चीज़ ये भी दिखाई दे रहा है कि बिल्कुल आमने सामने की लड़ाई चल रही है। प्रियंका जी के साथ भीड़ दिखाई देती है, लेकिन वो वोट में कितना बदलेगी ये तो वक्त बताएगा। लेकिन जो आंकड़े आ रहे हैं वो एकदम सीधा दिखाई दे रहा है कि नहीं, वहाँ अगर लड़ाई है तो बीजेपी और सपा में ये चल रहा है। यही चीज अब यहाँ तेजस्वी यादव को भी दिमाग में बैठा हुआ है कि भाई अगर हम अकेले चुनाव लड़ लें तो शायद सरकार बना बना लें हम आगे भविष्य में,
हम हम बीइंग ए कांग्रेसी बहुत पहले से कहते आ रहे हैं कि कांग्रेस को यहाँ अकेले फाइट करना चाहिए। अब रहा सवाल तेजस्वी यादव जी का कि हम अकेले चुनाव लड़ लें, तो 2010 में अकेले चुनाव लड़े थे, कांग्रेस भी लड़ी थी पूरे 242 सीट पर, और इनके 22 एमपी एमएलए हुए थे। और अभी जो पिछले पार्लियामेंट में भी इनको जीरो मिला एमपी और कांग्रेस को मिला एक एमपी, हमको मिला छः सीट या सात सीट, उसमें एक हम जीत पाए। तारिक अनवर जी छः लाख वोट लेकर हार गए थे। इनको मिला जो सबसे ज़्यादा जो उसको वोट मिला उसको चार लाख वोट आया और इनको शून्य सीट प्राप्त हुआ। उनको भ्रम पकड़ लिया है तेजस्वी यादव को। इस बार थोड़ा सा वो ज़्यादा सीट पा लिए हैं, तो वो ज़्यादा सीट पा लिए हैं अपने विद्वता ज्ञान की वजह से नहीं। यदि लोजपा नहीं खड़ा होती नीतीश जी के खिलाफ और कैंडिडेट नहीं देती तो तेजस्वी यादव जो उछल रहे हैं, तेजस्वी चले आते बहुत नीचे।
तो मामला गड़बड़ हो जाता।
और मामला साफ है, कांग्रेस को कभी भी इस तरह से झुककर समझौता करना भी नहीं चाहिए। क्या होगा?
तो कमलेश जी, सवाल ये भी तो उठता है कि बिहार कांग्रेस के बड़े बड़े लीडर यहाँ पे आ, हम लोगों ने देखा है, आ, कई मुख्यमंत्री कांग्रेस से हुए, जनार्दन जगन्नाथ मिश्रा हुए, बहुत सारे लोग हुए, हाँ बिंदेश्वरी दुबे हुए, चंद्र, तो इन सब के बावजूद आखिर आज कांग्रेस हाशिए पर क्यों है बिहार में?
हाँ, जगन्नाथ मिश्रा हुए, बिंदेश्वरी दुबे, चंद्रशेखर श्री बाबू हुए, बहुत लोग हुए, विनोदानंदन झा हुए। देखिए, यहाँ जात की राजनीति है। कांग्रेस का बेस ऑफ द वोट था मुस्लिम का, दलित का और ब्राह्मण्स का। ब्राह्मण्स मीन्स सवर्ण, ठीक ना। बाबरी डिमोलिशन के बाद मुस्लिम हमसे नाराज हो गए, और नाराज़ होकर हमको छोड़कर चले गए। बाबरी डिमोलिशन में कहीं नरसिंह राव जी का योगदान था नहीं, लेकिन मान लिया गया कि दिल्ली में इनकी सरकार है और ये और ये हमको मदद नहीं कर पाए।
उनके दिमाग में आया कि नहीं और ये सरकार बिल्कुल चुपचाप है, बची हाँ हाँ।
एक हवा उड़ा दी गई भाजपा के तरफ से, उसमें भाजपा की भी साजिश थी। मुस्लिम हमसे अलग हो गए और फिर क्षेत्रीय छत्र रामविलास पासवान जी और मायावती जी जैसे लोग दलित उद्धार के नाम पर दलित को और ब्राह्मण वाजपेयी जी के नाम पर उधर भाजपा के तरफ चले गए और कास्ट आधारित यहाँ सीधे चुनाव होता है। अब एक वोट है भाजपा का, एक वोट है भाजपा विरोध का। मुसलमान है उसका सीधे अपना कैंडिडेट है कि जो भाजपा को हरावेगा हम रहेंगे, और राजद साबित कर देता है कि हमको ज़्यादा वाला हिंदू वोट है।
विरोध में है वही उसके साथ जाएँगे।
और मुसलमान के पास तो है ना, राजद के पास बारह तेरह परसेंट ज़्यादा वाला हिंदू वोट, तो सोचता है कि और लोग के पास तो हिंदू वोट कम है, तो इस गाड़ी पर चढ़ेंगे तो इनको ज़्यादा ही हो जाएगा।
हाँ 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 यादव यादव वो ठीक है।
अभी देखिए ना एमएलसी के चुनाव में चौदह परसेंट मुसलमान हैं बिहार में और बारह परसेंट हैं यादव, और दस गो लड़े हैं एमएलसी में मुसल यादव और एक गो लड़े हैं मुसलमान। यही तो है वाई एम समीकरण यहाँ।
तो ये भी तो अब धीरे धीरे कई सभाओं में जो मुस्लिम बिरादरी के जो लीडर हैं वो लगातार कह रहे हैं कि भाई राजद हमें, हम सिवान की बात कर रहे हैं, सिवान में मोहम्मद शहाबुद्दीन जो पहले अब थे अब नहीं है हम लोगों के बीच में, लेकिन उनके भी कई लोग कहते हैं कि जो मुस्लिम लीडर हैं कि भाई राजद में अब हमारी वो बात नहीं रही और वो अब तो अब तो
वो सब कांग्रेस के लोग थे, उनका एकमात्र है कि उनको भाजपा से पटता नहीं है। अब किस दल में जाएं जिसके पास कुछ अपना भी जनाधार हो, तो राजद वाले लोग अपना जात जात वाला जनाधार दिखा देते हैं, मुसलमान मजबूरी में उनके साथ जाना पड़ता।
तो आखिर सवाल ये उठता है कि तेजस्वी यादव ने आपको आईना दिखाना शुरू कर दिया है, आप अपनी क्षमता को कब पहचानेंगे, आप अपनी पुरानी पोजीशन पे कब आएंगे?
मतलब अगर अब नहीं आया लोग अपनी क्षमता पर, अभी जो एमएलसी चुनाव की स्थिति हुई या उसके पहले दो बाई इलेक्शन हुआ था, उसमें भी हम लोग अलग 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 लड़े थे।
जी हाँ।
हमारे प्रभारी के बारे में माननीय लालू जी बहुत अभद्र भाषा का प्रयोग किए थे।
जी हाँ हाँ।
अब उनके पास वही भाषा ही है, लेकिन फिर भी हमारा अपना कहना है कि यदि हम अगला चुनाव लड़ते हैं किसी भी अलायंस से या खुद के दम पर, हम पाँच आएंगे, दस आएंगे, आठ आएंगे, पच्चीस पचास पर सेकंड करेंगे, पच्चीस पचास पर थर्ड करेंगे, बाकी में हमारा जमानत जब्त हो जाए। फिर पाँच साल वर्क करेंगे तो पच्चीस तीस पर हम फर्स्ट करेंगे, पचास पर हम सेकंड करेंगे, बाकी में जमानत जब्त होगा। फिर हम लड़ेंगे, इस तरह से करेंगे तो आप खड़ा होंगे। अब जहां 240 के अगेंस्ट में आप 30-40 सीट पर कंप्रोमाइज़ कर लीजिएगा, 100 बीघा ज़मीन में जहां 5 बीघा ज़मीन ही आपको खेती के लिए दे दिया गया हो, अब पंचानवे बीघा ज़मीन आपका फर्टाइल नहीं है, भूमिहीन हो गया, परती हो गया, तो वहाँ आपका संगठन कहाँ से खड़ा हो पाएगा? ये तो सीधे समझने वाली बात है। इसमें होता ये है कि जो स्टेट लीडर हैं वो चाहते हैं कि राजद से अलायंस करके आसानी से चुनाव जीत लिया जाए, एमएलए बन जाया जाए, और इससे संगठन पिट रहा है।
तो आपको क्या लगता है कि जिस तरीके से हाल के दिनों में कन्हैया जैसे बड़े चेहरे को कांग्रेस ने लाया है और वो दौरा भी चल रहा है बिहार में कई जगह तो क्या ये ये माना जाए कि कन्हैया के माध्यम से बिहार में कांग्रेस की जो सूरत है वो बदलेगी?
बिल्कुल, गोवा भी गए हैं, उसी के लिए उन लोग को बुलाया गया है। शकील साहब जो जेएनयू के अभी वहाँ से विधायक हैं, कदवा से दूसरी बार विधायक, वो भी जेएनयू के प्रेसिडेंट थे, कन्हैया कुमार भी जेएनयू के प्रेसिडेंट थे, और उन्हीं के अथक प्रयास से वो आए हैं। राहुल जी से अपना निगोशिएट किया होगा लोग।
जी जी।
आप देखे होंगे सीए के खिलाफ जो कन्हैया घूम रहे थे, शकील साहब भी घूम रहे थे। तो उसी तरह से कुछ नौजवान आ रहे हैं और बहुत से लीडर हमारे यहाँ अभी पहले से हैं। आप देखे होंगे अनिल शर्मा जी अध्यक्ष थे बिहार प्रदेश के, उस समय कांग्रेस का रुतबा कुछ लौटा था कि नहीं लौटा था?
बहुत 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 ज़्यादा था, बहुत ज़्यादा था।
हैं? हाँ, यही ना जनता थी, यही ना लोग थे, यही ना पार्टी थी, यही बिहार था।
हाँ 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 यही लोग था, यही यही बिहार था। जी।
तो आप नेतृत्व तो बढ़िया दीजिएगा, वर्क कीजिएगा, जिलावार घूमिएगा, जाइएगा, आइएगा, अपनी बात कहिएगा। आप साफ डिपेंडेंट हो गए हैं कि आरजेडी से अलायंस कर लेंगे, और जो दस बीस पच्चीस पचास दे दिया हो गया।
किसी और पे, किसी और पे, जी जी।
और मृत्युंजय तिवारी पत्रकार, वार्ड का चुनाव लड़ा दिया जाए तो नहीं जीतेगा, वो रोज कहता है कि कांग्रेस की हैसियत क्या है। अब बताइए, भारतीय राजनीति में कांग्रेस अगर आज भारतीय राजनीति में विड्रॉ कर जाए, नहीं ना विड्रॉ,
मृत्युंजय तिवारी पत्रकार या प्रवक्ता प्रवक्ता, राजद के प्रवक्ता।
सॉरी, प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी प्रवक्ता टीका लगाकर कहते हैं कि कांग्रेस की हैसियत क्या है। अगर भारतीय राजनीति से कांग्रेस आज अपना हाथ खींच ले तो भारतीय राजनीति में शून्यता आ जाएगी कि नहीं आएगी? भाजपा किससे लड़ेगी? गोवा में जाएंगे तेजस्वी यादव लड़ने, उत्तराखंड में जाएंगे तेजस्वी यादव लड़ने। ये कांग्रेस कोई बेइज्जत करता नहीं होता है। अब वो नहीं बात माने हैं, इन लोग को जाना भी नहीं चाहिए मांगने।
अच्छा
हम तो कह रहे हैं कि इतने बड़े बड़े घर के लोग हैं इसमें, अगर लड़का ही लड़ाना है तो सब जो एमपी एमएलए जो सब हारा है जीता है, वो कोई लड़ावे मजबूत मजबूत आदमी को।
जी।
ये चुनाव कैसे हो रहा है कौन नहीं जानता है।
तब तब।
इसमें कोनो गांधी जी वाला लोकप्रियता चाहिए?
अच्छा हमारा अं, अंतिम अंतिम सवाल ये होगा कि जिस तरह से अभी हाल के चुनाव में उत्तर प्रदेश में प्रियंका गांधी आपकी जो लीडर हैं बड़ी मेहनत कर रही हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत कर रही हैं।
बहुत बहुत
शायद एक लड़की मतलब एक औरत होते हुए आ, मर्द से भी उतना शायद राहुल गांधी नहीं कर पा रहे हैं जितना वो कर रही हैं।
बहुत बहुत कोई नहीं, हम लोग साधारण कार्यकर्ता नहीं कर पा रहे हैं।
तो प्रियंका गांधी को आप पार्टी का वो चेहरा क्यों नहीं बनाते हैं जिसके पीछे एक बार पुनः हम कई जगह से हम लोग लोगों से जब बातचीत होती है तो लोग कहते हैं कि प्रियंका में इंदिरा की छवि दिखाई देती है, लगता है कि इंदिरा गांधी बोल रही हैं।
एक चीज़ तो देखने से लगा है इस बार कि गजब का पेशेंस है उन, उनमें। आप देखिए उत्तर प्रदेश में वोट की तो बात अभी नहीं करेंगे, जितनी भी घटनाएँ घटित हुई, चाहे उन्नाव का घटना हो या सी ए एन आर सी की घटना हो या पूनम पांडे वाला घटना हो, हर जगह प्रियंका जी योगी जी के लाठी, पुलिस लाठी तंत्र से लड़ते नजर आई।
जी बिल्कुल एकदम बिल्कुल एकदम लड़ी है।
एक नेता का यही काम है। उसमें कई बार मतलब ऐसा भी हुआ है कि उनको थोड़ा परेशान होना पड़ा है, कभी मिसहैंडलिंग हुआ है, लेकिन वो डरी नहीं है।
हाँ हाँ।
हर बार गई, हर जगह गई है, उसमें कोई जाति बिरादर को उन्होंने चिन्हित नहीं किया। वोट डेंट हो जाए, बाइपोलर चुनाव हो जाए, अलग बात है, लेकिन एक नेता को जो करना चाहिए आज भी कर रही हैं और उनके हर मीटिंग में भीड़ जुट रहा है बहुत कस के।
तो यही तो मैं भी कह रहा हूं कि फिर आप उनको अपना चेहरा क्यों नहीं बना रहे?
चेहरा है ही, बनाने से कोई बनता है, हम बता रहे हैं ना, चेहरा है ही। किसकी हैसियत है कांग्रेस में जो प्रियंका जी कोई बात रिकमेंड कर दें उसको काट देंगे। यही ना कहना चाहते हैं कि राहुल गांधी जी उनसे बड़े चेहरा हैं। इस
ना ना, हमारा ये कहने का मतलब था कि राहुल गांधी कहीं कहीं कुछ लटपटा जाते हैं या वो भी सादगी के प्रतीक हैं, लोग उनको अलग तरीके से, लेकिन अगर प्रियंका आ जाती है तो हमें लगता है कि देश के राजनीति में एक बहुत बड़ा बदलाव होगा और शायद कांग्रेस जो अपनी पुरानी छवि खो चुकी है, जो इतिहास बन चुका है, हमें लगता है कि शायद इंदिरा गांधी का वो रिकॉर्ड भी शायद टूटेगा प्रियंका के आने से, जो इंदिरा गांधी ने अपने समय में बनाया।
बिल्कुल आपके बात से हम सहमत हैं। मास लीडर हैं प्रियंका गांधी, धैर्य है, बहुत जल्दी गुस्सा नहीं होती हैं, अपनी बात पूरी बुलंदी से, उस दिन हिजाब वाले सवाल पर उन्होंने जवाब दिया था और लेकिन फिर मुस्कुराने भी लगी थी बुलंदी से। राहुल जी को हमने कई बार सुना है, कई बार नज़दीक से भी देखा है, बहुत टैलेंटेड आदमी है, जो प्रॉम्प्टर से देखकर बोलता है लोग ना, उसका वन
उस राहुल में हम लोगों ने देखा कि वो छल कपट वाली भाषा वो नहीं जानते, बस बस यही यही पे मार खा जाते,
हाँ, यही बात है कि राजनीति राजनीति का जो एक और हिस्सा है कि बोलो कुछ और करो कुछ।
करो कुछ और, वो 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 नहीं कर पाते।
राहुल जी का अपना हिसाब है कि अगर मैनिफेस्टो लाए हैं तो अपने मुख्यमंत्री से लड़ने लगते हैं कि कल से मैनिफेस्टो तुम लागू करो। मोदी जी ऐसा नहीं करते हैं। कोई भी मैनिफेस्टो आएगा, अगर योगी जी नहीं भी लागू करेंगे, मोदी जी मुस्कुरा कर आगे बढ़ जाते हैं। तो मोदी जी की राजनीति अलग, राहुल जी की राजनीति अलग है, लेकिन आने वाले समय में राहुल जी की राजनीति, प्रियंका जी की राजनीति जनता एक्सेप्ट करेगी। उन लोगों का समय स्वर्णिम है।
चलिए, आपने देखा कि जो आस पे तो दुनिया टिकी हुई है और हम भी, पूरा देश भी कि कहीं से भी जो देश की राजनीतिक है, राजनीति है, उस पर बदलाव हो और देश जो पहले जिस विकास के साथ आगे बढ़ रहा था वो देश आगे बढ़े। लेकिन कहीं ना कहीं आज जिस तरह से बिहार में कांग्रेस की जो छवि थोड़ा धूमिल हो रही है, जो उनके अपने सहयोगी दल हैं वो कभी-कभी अब क्या-क्या शब्द आ, हमें वो शब्द कहने में भी थोड़ा सा असुविधा हो रही है, लेकिन एक सहयोगी होने के बावजूद वो आ, उस शब्द का इस्तेमाल कर देते हैं कांग्रेस के एक बड़े लीडर को लेकर के। लेकिन उसके बाद भी कांग्रेस बिल्कुल संयम के साथ आ, पार्टी के साथ है। लेकिन उसके बावजूद अब बिहार में जो राजनीति का ऊंट है वो करवट, जिस करवट में बैठने जा रहा है, आ, ये तेजस्वी यादव ने के जो विचार सामने आ रहा है, हो सकता है कि आने वाले समय में जब विधानसभा का चुनाव हो, तेजस्वी यादव अकेले चुनाव लड़े और फिर कांग्रेस को विचार करना होगा कि वो किस तरीके से अपने को बिहार की जनता के सामने रखे। खैर, ये तो आने वाला वक्त बताएगा।